स्पीच से संबंधित है। आप जीएस पेपर वन के इस टॉपिक से आर्टिकल को रिलेट कर सकते हो। क्या कंटेस्ट है? देखो, इंडिया में Hate speech की फ्रीक्वेंसी काफ़ी ज़्यादा इंक्रीज हो गई है। आप भी अक्सर देखते हो यूट्यूब पर या फिर दूसरे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स पर हेट स्पीचेस देखने को मिलती हैं। Hate speech देखो, ऐसी स्पीच, अभी डेफिनेशन आगे आएगी, लेकिन सिंपल भाषा में हम बात करें, ऐसी स्पीच जिसमें किसी एक वर्ग के लोगों के खिलाफ नफरत देखने को मिलती है। वो वर्ग देखो कोई भी हो सकता है, कोई माइनॉरिटी कम्युनिटी हो सकती है, कोई एथनिक ग्रुप हो सकता है, किसी पर्टिकुलर कास्ट के लोग हो सकते हैं, पर्टिकुलर रीजन के लोग हो सकते हैं। समझ गए ना? एक वर्ग के लोगों के अगेंस्ट जिस स्पीच में नफरत देखने को मिले या फिर जिस पर्सन ने स्पीच दी है वो इवन वायलेंस भी फैलाने की बात करता है उस वर्ग के लोगों के अगेंस्ट, तो ये Hate speech होती है। हमारे देश में हेट स्पीचेस की फ्रीक्वेंसी काफ़ी ज़्यादा इंक्रीज हो गई है। सुप्रीम कोर्ट में भी एक पिटीशन गई है, सुप्रीम कोर्ट सुनवाई करेगी इस इशू पर। मामला देखो ये है, सत्रह दिसंबर को दिल्ली में और उन्नीस दिसंबर को हरिद्वार में हेट स्पीचेस देखने को मिली थी, जिसमें मुस्लिम्स के अगेंस्ट वायलेंस फैलाने की बात बोली गई थी। अगर देखो हम चैलेंजेस की बात करें Hate speech से संबंधित, सबसे पहला चैलेंज ये है, अभी के जो कानून है ना वो इनइफेक्टिव है हेट स्पीचेस से डील करने में। यानी कि जो लोग Hate speech देते हैं उनको प्रॉपर सजा नहीं होती, इस वजह से समाज में डर नहीं है कि हम इस प्रकार की स्पीच देंगे हमारा करियर खराब हो जाएगा, काफ़ी साल जेल में बिताने पड़ेंगे। इस प्रकार का कोई डर होता ही नहीं जो लोग Hate speech देते हैं, क्योंकि कानून जो है वो इनइफेक्टिव है। अब देखो कोई प्रॉपर कानून नहीं है, वैसे तो काफ़ी सारे सेक्शंस हैं Hate speech से टैकल करने के लिए, अभी इनके बारे में हम डिस्कस भी करेंगे, लेकिन कोई प्रॉपर कॉम्प्रिहेंसिव कानून नहीं है, डिटेल्ड कानून Hate speech से टैकल करने के लिए। तो जुडिशियल जो वर्डिक्ट है ना इस मामले में अलग अलग है। जुडिशरी की राय भी हेट स्पीचेस के मामले में अलग अलग है, वो भी अभी हम डिस्कस करेंगे। पहले ब्रॉड आउटलाइन डिस्कस कर रहे हैं, चैलेंजेस क्या क्या हैं। नेक्स्ट चैलेंज देखो, आज के समय में इंटरनेट का एज है, स्पीच जो Hate speech दी जाती है तुरंत वायरल हो जाती है, लेकिन जो अभी आईपीसी में सेक्शंस है ना हेट स्पीचेस से टैकल करने के लिए, वो देखो इंटरनेट से पहले के सेक्शंस हैं। अरे भैया जमाना चेंज हो चुका है, कानून भी तो चेंज करो ना। नेक्स्ट देखो एक और चीज, जिस पर्सन ने Hate speech दी है ना, चलो मान लिया उसको सजा हो भी गई, कानून जाग गया, लेकिन वो स्पीच तो हमेशा रहेगी ना इंटरनेट पर। जो स्पीच एक बार दी जा चुकी है इंटरनेट पे, वो तो कभी भी सर्च की जा, जा सकती है, उसको डिलीट भी कर दिया जाए, जहां पे अपलोड हुई है कहीं और पे अपलोड हो जाएगी, है ना, समझ रहे हो ना। बेशक उस पर्सन को सजा हो जाए जिसने स्पीच दी है, लेकिन वो स्पीच तो एटर्निटी में एग्जिस्ट करती है, फिर वो बाद में भी दूसरे लोगों को इन्फ्लुएंस करती है। ना सिर्फ उन लोगों को जो उस पर्सन की सोच में विश्वास रखते हैं जिसने Hate Speech दी है, बल्कि देखो अपोजिट कम्युनिटी को भी। जैसे अभी किसी पर्सन ने मान लीजिए माइनॉरिटी कम्युनिटी के अगेंस्ट स्पीच दी है या फिर मेजोरिटी कम्युनिटी के अगेंस्ट स्पीच दी है, तो जिस कम्युनिटी के अगेंस्ट स्पीच दी है वो उस कम्युनिटी के लोग भी तो प्रभावित होकर बदला लेने की बात बोल सकते हैं ना। तो ऐसे ही तो कम्युनल हार्मनी खराब होती है। एक कम्युनिटी के पर्सन ने Hate Speech दी और कोई दूसरा सरफिरा है दूसरी कम्युनिटी से, उसने भी Hate Speech दे दी, तो फिर ऐसे माहौल खराब हो जाता है जो कि बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए। Next, major reasons of hate speech. इसके बाद नेक्स्ट एस्पेक्ट, लोग Hate Speech देते क्यों हैं? सबसे पहले फीलिंग ऑफ सुपीरियॉरिटी। कुछ इंडिविजुअल जो है ना वो स्टीरियोटाइपिंग में विश्वास रखते हैं। उनको लगता है कि दूसरी कम्युनिटी के जो लोग हैं ना वो इंफीरियर हैं हमारे कंपैरिजन में। जैसे जर्मनी में उस समय सेकेंड वर्ल्ड वार से पहले कुछ लोगों को लगता था, नाजी लोगों को, कि ज्यूज जो हैं वो इंफीरियर हैं, हमारी जो रेस है वो प्योर है, तो इस वजह से दूसरी कम्युनिटी के अगेंस्ट नफरत फैलाई जाती है। Next, stubbornness to particular ideology. इसका मतलब देखो ये है, कुछ लोग ना एक पर्टिकुलर आइडियोलॉजी में विश्वास रखते हैं, उनको लगता है कि हमारी ही आइडियोलॉजी सही है और बाकी जो विचार है ना वो गलत है, हम ही सिर्फ सही हैं। आपने जैनिज्म में एक डॉक्ट्रिन के बारे में पढ़ा होगा, अनेकांतवाद। पढ़ा है आपने? मैं बताता हूं आपको। अनेकांतवाद जो डॉक्ट्रिन है ना जैनिज्म का, वो ये बोलता है कि जो रियलिटी है ना वो बहुत कॉम्प्लेक्स है। रियलिटी सिर्फ, रियलिटी का सिर्फ एक एस्पेक्ट नहीं होता, रियलिटी के कई एस्पेक्ट हो सकते हैं। तो कहने का मतलब ये है, अलग-अलग धर्मों में जो बात बताई गई है ना वो भी सच हो सकती है। अगर कोई बोले कि मेरे धर्म की बात सही है, आपके धर्म की बात गलत है, तो ये गलत है ना। रियलिटी का एक एस्पेक्ट नहीं होता। जैसे सिंपल सी बात है ना यार, UPSC का एग्जाम क्लियर करने की एक स्ट्रेटेजी नहीं है कि हाँ यही इसी स्ट्रेटेजी से एग्जाम क्लियर हो सकता है, मेरी स्ट्रेटेजी सही है, बाकी स्ट्रेटेजीज गलत हैं, ऐसे थोड़ी ना होता है। कोई स्ट्रेटेजी किसी के लिए काम कर सकती है, कोई किसी के लिए काम कर सकती है। चलो ये Hate Speech से संबंधित बेसिक्स हमने डिस्कस कर लिए, चैलेंजेस डिस्कस कर लिए। अब Hate Speech की डेफिनेशन थोड़ी सी हम डिस्कस कर लेते हैं। देखो इंडियन लीगल फ्रेमवर्क में यानी कोई कानून में, संविधान में तो Hate Speech को डिफाइन किया नहीं गया है। free speech जरूर है आर्टिकल 19। तो ब्लैक लॉ डिक्शनरी की डेफिनेशन में Hate Speech के बारे में बोला गया है वो स्पीच जिसमें एज सच कोई मीनिंग नहीं है other than hatred for some group, किसी ग्रुप के खिलाफ नफरत देखने को मिलती है, और ग्रुप कोई भी हो सकता है, पर्टिकुलर रेस, जाति, धर्म, कुछ भी हो सकता है। और इस डेफिनेशन में देखो ये भी बोला गया है उस सर्कमस्टांसेस में स्पीच दी जाती है कि स्पीच देने के बाद वायलेंस प्रोवोक हो सकता है। तो ये ब्लैक लॉ डिक्शनरी की डेफिनेशन है। सुप्रीम कोर्ट ने प्रवासी भलाई संगठन वर्सेज यूनियन ऑफ इंडिया 2014 के केस में Hate Speech को डिफाइन किया था। ये एक प्रयास है कुछ इंडिविजुअल्स को मार्जिनलाइज करने का। मार्जिनलाइज करने का मतलब है हाशिए पर धकेलना। तो सुप्रीम कोर्ट ने अपने इस वर्डिक्ट में कहा था Hate Speech वो स्पीच होती है जिसमें प्रयास किया जाता है कुछ इंडिविजुअल्स को मार्जिनलाइज करने का, सिर्फ इस वजह से कि वो इंडिविजुअल किसी ग्रुप का हिस्सा है, जैसे किसी धर्म का हिस्सा है, किसी जाति का हिस्सा है, सिर्फ इसलिए उनको मार्जिनलाइज करने का प्रयास किया जाता है। उनकी सोशल स्टैंडिंग, डिग्निटी, ये सब डाइल्यूट करने की कोशिश की जाती है समाज में। मद्रास हाईकोर्ट ने भी अपने कई सारे वर्डिक्ट्स में कहा है जो Hate Speech होती है वो देखो एक चिंगारी के समान होती है जो पूरे फॉरेस्ट को आग लगा सकती है। मतलब Hate Speech की वजह से पूरी कम्युनिटी में हेट्रेड फैल सकती है, सद्भाव जो है वो डिस्ट्रॉय हो सकता है। इसके बाद मद्रास हाईकोर्ट ने ही 2019 के G Thirumurugan Gandhi versus state case में एक्सप्लेन किया था हेट स्पीचेस जो हैं वो विभिन्न कम्युनिटीज के बीच डिस्कॉर्ड फैलाती हैं, यानी लड़ाई करवाती हैं। इसलिए हेट free speech के साथ जो रिस्पॉन्सिबिलिटी अटैच है ना, मतलब आर्टिकल 19 में आपको फंडामेंटल राइट मिला है, आप कुछ भी बोल सकते हो, इसका मतलब ये नहीं कि आप इस राइट के साथ में आपकी जो रिस्पॉन्सिबिलिटी है, ड्यूटी है, उसे आप भूल जाओ। तो इन सब चीज़ों को समराइज करते हुए 2020 में सुप्रीम कोर्ट ने Amish Devgan versus Union of India case में कहा था Hate Speech का देखो एज सच कोई पर्पज नहीं होता। Hate Speech का पर्पज होता है सिर्फ एक पर्टिकुलर ग्रुप के खिलाफ नफरत फैलाना। तो ये हमने काफी सारी डेफिनेशंस डिस्कस कर ली Hate Speech की, मतलब डेफिनेशन पे भी अलग से क्वेश्चन आ सकता है, इसलिए हमने चार पांच डेफिनेशन जो है वो डिस्कस कर ली। ये कानून है अभी फिलहाल हमारे देश में हेट स्पीचेस को टैकल करने के लिए, ये भी लिखने जरूरी है। 153 ए, अगर देखो दो ग्रुप्स के बीच कोई नफरत फैलाता है तो उससे डील करता है ये सेक्शन आईपीसी का। 153 बी, ये देखो नेशनल इंटीग्रेशन के अगेंस्ट कोई काम करता है तो उसको पेनलाइज करता है आईपीसी सेक्शन 505। अगर कोई अफवाह फैलाता है कम्युनल हार्मनी को डिस्टर्ब करने के लिए या फिर दो कम्युनिटीज के बीच शत्रुता फैला बढ़ाने के लिए, तो उससे डील करता है आईपीसी सेक्शन 505। इसके अलावा आईपीसी सेक्शन दो सौ पचानवे ए, ये तो पंजाब सैक्रिलीज केस से संबंधित भी हमने डिस्कस की थी, आपको याद होगा। अगर कोई रिलीजियस बिलीफ्स को इंसल्ट करता है तब ये सेक्शन जो है वो इन्वोक की जा सकती है। बट देखो इन सभी सेक्शंस में आपने नोटिस किया होगा कई Hate Speech ऐसी होती हैं जो किसी भी इन इनमें से किसी भी सेक्शन के अंडर नहीं आएगी। तो मतलब ऐसी स्पीच देने वालों के खिलाफ तो कार्रवाई हो ही नहीं सकती। तो इसलिए तो कहा जाता है कि कोई प्रॉपर कानून नहीं है। कई स्पीच ऐसी होती हैं जिनको हैंडल ही नहीं किया जा सकता फिलहाल के सेक्शंस के अकॉर्डिंग, तो अलग से कानून बनाने की आवश्यकता है। Law commission ने रिकमेंडेशंस भी दी थी टू सिक्सटी सेवन्थ रिपोर्ट में कि दो नई सेक्शंस ऐड किया जाए, एक सेक्शन 153 सी और एक सेक्शन 505 ए। सेक्शन 153 सी जो है इसको Law commission ने रिकमेंड किया था ये डील करे जब कोई पर्सन किसी कम्युनिटी के अगेंस्ट धमकी देने के लिए या फिर फियर फैलाने के लिए वर्ड्स का इस्तेमाल करता है, चाहे रिटन वर्ड्स का, स्पोकन वर्ड्स का या फिर कुछ भी हो, पेंटिंग के थ्रू, मतलब रिप्रेजेंटेशन के थ्रू, तब ये सेक्शन इन्वोक की जा सके। आई नहीं, ये सिर्फ रिकमेंड किया था Law commission ने, नीचे वाला भी रिकमेंड किया था अगर कोई फियर फैलाता है या फिर वायलेंस फैलाने की बात बोलता है उसके लिए ये सेक्शन हो, सेक्शन 505 ए। अभी तक ये ऐड हुई नहीं है आईपीसी में, ये सिर्फ रिकमेंडेशंस हैं। इसके अलावा parliamentary standing committee on home affairs ने अपनी वन एटी नाइन्थ रिपोर्ट में ये कहा था IT act यानी इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी एक्ट 2000 में बदलाव किया जाए ऑनलाइन हेट स्पीचेस से डील करने के लिए। अभी देखो IT act 2000 जो है वो पुराना है, ऑनलाइन हेट स्पीचेस को हैंडल करने के लिए प्रॉपर प्रोविजंस नहीं है IT act 2000 में, तो इसमें अमेंडमेंट की जाए। एक स्पेसिफिक लेजिस्लेशन की आवश्यकता है जो ऑनलाइन इंटरनेट पर हेट स्पीचेस फैलाई जाती है ना, उनसे डील करने के लिए। जैसे देखो ऑस्ट्रेलिया का एग्जांपल लिया जा सकता है। ऑस्ट्रेलिया में फेडरल लॉ है 2019 का, इसमें ना सर्विस प्रोवाइडर्स पर भी लाइबिलिटी है। जैसे यूट्यूब पर Hate speech अपलोड है तो यूट्यूब की भी जिम्मेदारी बनती है कि उससे Hate speech को हटाया जाए। उसी प्रकार से फेसबुक और बाकी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स की जिम्मेदारी है। तो हमारे देश में भी ऐसा कानून आ सकता है ना। ये पूरा आर्टिकल हमने डिस्कस किया Hate speech से संबंधित।